हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के लिए लेकर के आया हूं बहुत ही बड़ी खुशखबरी। और जैसा कि आप सभी लोगों ने हमारे टेलीग्राम चैनल पर अगर देख लिया है तो फिर आप लोगों को पता होगा कि RSMSSB board यानी जो राजस्थान के अंदर अधीनस्थ बोर्ड चलता है, उस अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा अपनी परीक्षाएं जो करवाने वाला है इस वर्ष के दौरान, उसका एक टाइम टेबल जो है जारी कर दिया है। इस टाइम टेबल से हमें बहुत सारी जानकारियां भी मिल चुकी है, वो सब मैं आपके सामने आज इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। जैसे कि सबसे पहले तो अगर बात की जाए तो हमारे साथ में सबसे ज्यादा विद्यार्थी जुड़े हुए हैं एलडीसी के। तो देखिए एलडीसी के प्यारे प्यारे विद्यार्थियों, आप लोगों के लिए ये क्लियर हो गया है कि एलडीसी एग्जाम सीईटी बेस्ड होगा। अब एक चीज तो ये ठीक है, और दूसरा सीईटी बेस्ड है और साथ ही साथ क्वालिफिकेशन क्लियर हो गई सीनियर सेकेंडरी। सीनियर सेकेंडरी का मतलब ट्वेल्थ क्लास, ठीक, समझ में आ गई बात। एक चीज तो ये। दूसरा आपका एग्जाम डेट आ गई है 11 अगस्त। आज सुबह ही एक वीडियो आया है जिसके अंदर मैंने बता दिया था कि जुलाई अगस्त के आसपास आपके एग्जाम होंगे। और देख लीजिए अगस्त 11 अगस्त 2024 डेट आपकी घोषित हो चुकी है एग्जाम की। इसका मतलब मार्च के फर्स्ट वीक से पहले पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ चुका होगा इस एग्जाम का। इसलिए लग जाइए एलडीसी वालों, अब मत मौका छोड़ना। पैंतीस सौ बावन पद आ रहे हैं, मौका मत छोड़ना। और ट्वेल्थ पास विद्यार्थियों के लिए जो एलडीसी की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए एक और अच्छा मौका यह है कि वो छात्रावास अधीक्षक का भी एग्जाम दे पाएंगे। किसका? छात्रावास अधीक्षक का, क्योंकि छात्रावास अधीक्षक एग्जाम भी सीईटी ट्वेल्थ बेस पर होगा। इसका मतलब इसकी भी क्वालिफिकेशन, छात्रावास अधीक्षक की भी क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास होगी। तो ट्वेल्थ पास विद्यार्थियों के लिए दो वैकेंसियां है बहुत ही अच्छी, और आप लोगों के लिए बहुत ही शानदार मौका है। अब लग जाइए तैयारी के अंदर। इसकी एग्जाम डेट है एक दो अगस्त दो हजार चौबीस, ठीक है। और ये भी बता दूं, छात्रावास अधीक्षक एग्जाम जो है हमारे माननीय अध्यक्ष महोदय जी ने इससे पहले ही डिक्लेयर कर दिया था। वो इंफॉर्मेशन मैंने आपके टेलीग्राम पर शायद शेयर करी है या नहीं करी, कंफर्म नहीं हूं, लेकिन उन्होंने एक पोल करवाया था और उसके माध्यम से इन्होंने देखा है कि 62% स्टूडेंट जो है वो ये चाहते हैं कि पेपर तो कंप्यूटर के अंदर आए, है ना, लेकिन हम आंसर ओएमआर के अंदर भरकर आएंगे। इस टाइप का पेपर आपका होगा और ये पेपर आपका इस छात्रावास अधीक्षक के अंदर सीबीटी बेस्ड हो सकता है। सीबीटी और कंप्यूटर दोनों होंगे, मतलब कंप्यूटर पर आपका पेपर आएगा, आपके पास फिजिकल पेपर नहीं होगा, जिससे क्या होगा, पेपर लीक नहीं हो पाएगा एक तो, और ओएमआर फिल इसलिए की जाएगी ताकि पेपर अगर कंप्यूटर हैक भी हो जावे तो भी आपके आंसर का कोई झंझटमारी नहीं रहेगा। तो इसके लिए हम हमारे अध्यक्ष महोदय का बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करें कि वो इस प्रकार का एक बहुत ही शानदार नया इनोवेशन लेकर के आ रहे हैं कि सीबीटी प्लस ओएमआर, ताकि पेपर अगर लीक भी हो जावे तो आपका क्या नहीं हो पाएगा, वो कर नहीं पाएगा, क्या नहीं कर पाएगा। अरे भाई ओएमआर ही जब उसके पास में दूसरी आएगी, ओएमआर तो फिजिकल होगी तो उसमें गड़बड़ नहीं होगी, और साथ ही साथ कंप्यूटर वगैरह हैक होने की भी समस्या नहीं। समझ में आ गई बात? बहुत सारी चीजों से इसे बचा जा सकेगा। तो इसके लिए मैं हमारे अध्यक्ष जी का बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। और ये दो तो ट्वेल्थ बेस है, बाकी की ऊपर वाली देखिए पर्यवेक्षक महिला और पर्यवेक्षक महिला अधिकारिता और छात्रावास अधीक्षक ग्रेड सेकंड, मतलब आपके जो सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग की है, जो ट्वेल्थ बेस है वो है अल्पसंख्यक मामलात विभाग की, दोनों अलग अलग है भर्तियां। तो ये जो तीन भर्तियां हैं ये आपकी सीईटी ग्रेजुएशन बेस है, यानी ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन रहने वाली है। तो जो भी अभी जूनियर अकाउंटेंट का एग्जाम दे चुके हैं वो सब तो वापस से लग जाइए इन तीन भर्तियों में, अपनी जो भी इच्छा है उसकी तैयारी में। इन सभी का एग्जाम जुलाई में होगा, तेरह, बीस और अट्ठाईस जुलाई को। इसका मतलब अब धीरे धीरे राजस्थान के अंदर भर्तियों की तरफ जो है आगाज हो चुका है, लगातार भर्तियां आ रही है। तो अब हमें भी हमारी तैयारी को कमर कस के कर लेनी चाहिए तैयारी, क्योंकि अब 2024 में अगर आप अपना सिलेक्शन नहीं करवाते हैं तो फिर सीधा 2025 आएगा भैया, सीधी सी बात है। तेईस में जिसने करवा लिया, देखो अब उनके एक एक साल कंप्लीट होने आ गए हैं, तो आप भी अब लग जाइए, मेहनत करना शुरू कर दीजिए। और अगर किसी ने सीईटी नहीं दिया था, उस समय मजाक में लिया था सीईटी को कि चलेगा सीईटी क्या है, तो भी आपके पास अभी तो चांस है कि एक तो आप पर्यवेक्षक महिला जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता वाली भर्ती है उसकी तैयारी कर सकते हो, और वो होगा 22 जून को एग्जाम, और वो नॉन सीईटी बेस्ड होगा, लेकिन इसमें क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन रहेगा। और साथ ही साथ पशु परिचर के प्यारे प्यारे विद्यार्थियों, आप लोगों को तो पता ही है कि आपके सीईटी एग्जाम नहीं है, टेंथ बेस्ड ये एग्जाम है, मतलब टेंथ क्लास क्वालिफिकेशन थी, और इसका एग्जाम होगा 21, 22, 23, 24 सितंबर को, ठीक है। इसका मतलब अब आपके पास में डिक्लेयर हो चुका है कि आपकी एग्जाम डेट क्या है। अब आपके पास में छह से सात सात महीने का समय है। अब इस छह सात महीने लगातार जो मेहनत करेगा, जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए लगा रहेगा दिन रात, अब आप अपना समय व्यर्थ मत करिएगा इधर उधर की बातों में। अब लगातार पढ़ते रहिए, क्लास नोट्स से पढ़िए, नोट्स बनाइए, उनको रिवाइज करिए, उनकी प्रैक्टिस करिए, जैसे हो जितना पढ़ सकते हो अब पढ़ लीजिए।
छह सात महीने लगा लीजिए, आगे आने वाले साठ साल आपके जीवन के बहुत अच्छे होने वाले हैं। अगर आप लोगों ने इस किसी भी भर्ती, देखिए सात का अभी आया है, अभी आगे भी आ सकता है, तो अभी जो भी विद्यार्थी है वो लग जल्दी से जल्दी, देखो ट्वेल्थ वालों के लिए है भर्ती, टेंथ वालों के लिए है, ग्रेजुएशन वालों के लिए है, तो भाई लगे रहो ना। और अभी हो सकता है आरपीएससी अपनी फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड की पोस्टें निकालेगा, तो एमए पीएचडी वगैरह वालों के लिए भी तैयारियां हैं, तो सभी के लिए भर्तियां ही भर्तियां हैं। अब तो आपको केवल तैयारी करने की जरूरत है और लगा दीजिए दोस्तों, छह सात महीने हमने लगाए थे, हम सरकारी सेवक बन गए, आप भी लगाइए, आप भी बन जाएंगे। और जब मैं कर सकता हूं तो मैं ये दावा कर सकता हूं कि आप भी कर सकते हैं और आप भी सफलता प्राप्त कर सकते हैं। हमेशा मैं कहा करता हूं कि बदल जाओ वक्त के साथ। अब देखो ये समय ऐसा आया है कि अब आपको इस समय के साथ बदल जाना पड़ेगा, या फिर वक्त बदलना सीख जाओ। मजबूरियों को मत कोसो, अब मजबूरियां मत बना देना, हमारी ये शादी है, हमारे वो है, हमारे ये हो गया वो हो गया। अब ये सब मजबूरियां भूल करके हर हाल में पढ़ना चालू कर दो, हर हाल में पढ़ना चालू कर दीजिए। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। ये आपका पीडीएफ आ चुका है और एग्जाम डेट आ चुकी है। अब इसको अपने रूम के अंदर लगा दीजिए कि इस तारीख तक अब मुझे जो है केवल और केवल अपनी प्रिपरेशन पर फोकस करना है। अब टाइम टेबल आ गया, क्वालिफिकेशन डिसाइड हो गई ऑलरेडी, सीईटी बेस्ड होगा या नहीं होगा ये क्लियर हो गया, तो और क्या चाहिए, अब केवल पढ़ने की जरूरत है। चलिए मिलते हैं क्लासेस में। आज हमारी क्लासेस सात, आठ और नौ लगातार सात, आठ, नौ बजे रेगुलर होने वाली है, तो देखना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।